Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज इस वीडियो में हम ये चर्चा करेंगे कि नीट एग्जाम फॉर्म के अलावा और कौन-कौन से मेडिकल कोर्सेज के लिए कौन-कौन से institute में कौन-कौन से फॉर्म भरे जाते हैं। तो इस वीडियो में हम सभी फॉर्मों के बारे में एक ही जगह जानकारी लेंगे। मेडिकल के कौन-कौन से कोर्सेज करवाए जाते हैं, इन सब के बारे में हम चर्चा करेंगे इसमें। तो आपको पता ही है, नीट एमबीबीएस और बीडीएस कोर्स में एडमिशन के लिए कंडक्ट करवाया जाता है एनटीए के द्वारा। इसके अलावा इस साल bsc nursing और लाइफ साइंस कोर्सेज हैं, वो भी एनटीए ने ये क्लियर कर दिया है कि वो भी नीट के थ्रू ही होंगे। लेकिन एम्स इस साल फिर से bsc nursing और पैरामेडिकल कोर्सेज के लिए एग्ज़ाम कंडक्ट करवा रहा है। jipmer ने ये क्लियर कर दिया है कि इस बार कोई उसका एग्ज़ाम नहीं होगा, सारे जो जितने भी कोर्सेज jipmer में करवाए जाते हैं उसमें एडमिशन नीट स्कोर पर होगा। उसका मैं सेपरेट वीडियो बना चुका हूँ। अगर आप एम्स से कोर्स करना चाहते हैं, जैसे bsc nursing हो गया, पैरामेडिकल कोर्सेज हो गए, तो ये आप इसके लिए रजिस्ट्रेशन अभी ख़त्म हो चुके हैं। 6 अप्रैल इसकी लास्ट डेट थी बेसिक रजिस्ट्रेशन की। अगर आपने पहले बेसिक रजिस्ट्रेशन कर रखा है इससे पहले, तो आपको फाइनल रजिस्ट्रेशन करना है। तो एम्स के इन कोर्सेज के लिए एग्ज़ाम फिर से होगा, यानी कि ये नीट स्कोर पर नहीं होगा। इनका जो एम्स के लिए है वो सिर्फ एमबीबीएस ही नीट स्कोर पर होगा, अभी तक का यही अपडेट है। तो अगर आप इन कोर्सेज में एम्स में एडमिशन लेना चाहते हैं तो Fees पे करके फाइनल रजिस्ट्रेशन आपको करना है। इसके बाद में हम बात करें बीएचयू में करवाए जाने वाले कोर्सेज की, तो बीएचयू में जो कोर्सेज हैं इसमें जो मेडिकल स्टूडेंट हैं वो आईसीआर का एग्ज़ाम भी देते हैं और इसमें वेटनरी के लिए रजिस्ट्रेशन करते हैं, वो यूईटी के थ्रू होता है। तो यूईटी के अभी फॉर्म स्टार्ट हुए नहीं हैं, जैसे ही इसके रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होंगे मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। इसके अलावा जो बीएचयू के तीन कोर्सेज हैं, bsc nursing है, इसमें बीओटी है, ओटी कोर्सेज है, इसके बाद में बी फार्मा आयुर्वेदा है, ये तीनों कोर्सेज के लिए अभी क्लियर नहीं हुआ है कि बीएचयू अपना एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट करवाएगा या फिर ये नीट के थ्रू ही होगा। तो ये अभी क्लियर होना बाकी है। जैसे ही इसके बारे में कोई अपडेट मिलेगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। अभी इसके यूईटी के भी फॉर्म स्टार्ट नहीं हुए हैं और इन तीनों कोर्सेज के भी फॉर्म स्टार्ट नहीं हुए हैं। इनमें कौन-कौन से कोर्सेज हैं इनका मैं सेपरेट वीडियो बना चुका हूं, आप चैनल सर्च करके वीडियो देख सकते हैं बीएचयू के बारे में। इसके अलावा Du अपना जो bsc nursing का है वो पहले अलग से एंट्रेंस एग्ज़ाम कंडक्ट करवाता था, तो इस बार ये Du का भी नीट स्कोर पर ही होगा। तो ये अभी जैसे ही इसके बारे में अपडेट मिलेगा मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा।
इसके बाद में हम बात करें CMC Vellore के जो मेडिकल कोर्सेज हैं उनके बारे में। तो आपको पता ही है एमबीबीएस तो इसमें CMC Vellore में एमबीबीएस बीडीएस तो नीट स्कोर पर होता है। इसके अलावा जो बाकी कोर्सेज हैं उसका सीएमसी अपना अलग से एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट करवाता था। तो इस बार देखते हैं bsc nursing सीएमसी खुद इन कंडक्ट करवाता है या फिर नीट स्कोर पर होता है। लेकिन इसके अलावा जो CMC Vellore के कोर्सेज हैं उसके लिए CMC Vellore अपना अलग से एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट करवाया, करवाएगा। अभी इसके फॉर्म स्टार्ट नहीं हुए हैं। वैसे ये फॉर्म फरवरी में स्टार्ट हो जाते हैं, लेकिन इस बार थोड़ा सा आ, सभी कुछ लेट हो रहा है, तो ये हम सोच रहे हैं कि ये अप्रैल लास्ट वीक या फिर मई फर्स्ट वीक में ये फॉर्म स्टार्ट होंगे। इसमें जो कोर्सेज हैं वो bsc nursing है, बीओटी है, बीपीटी है, बीएससी एमएलटी है। इसके बाद में जो मेडिकल कोर्सेज हैं वो देख सकते हैं, इसमें डिप्लोमा और डिग्री दोनों प्रकार के कोर्सेज हैं। इसके बाद में हम बात करें Ipu का, इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी जो दिल्ली में है, जिसमें ऑल इंडिया के कैंडिडेट भी एडमिशन लेते हैं बाकी अदर कोर्सेज के लिए। तो इसमें भी एमबीबीएस और जो बीडीएस कोर्स है वो तो नीट स्कोर पर ही होता है। इसके अलावा जो कोर्सेज हैं उसका Ipu अपना अलग से एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट करवाता है। इसके भी अभी फॉर्म स्टार्ट नहीं हुए हैं। जनरली ये अप्रैल में फॉर्म स्टार्ट हो जाते हैं, तो हम इनका सोच रहे हैं कि ये मई में स्टार्ट होने की संभावना है। तो इसमें हम कोर्स देखते हैं तो जो इसके कोर्सेज हैं bsc nursing है, अनमेरिड फीमेल के लिए कैंडिडेट के लिए है। इसमें इसमें पैरामेडिकल के ये छः प्रकार के कोर्सेज हैं। इसके अलावा इसमें B S L P, B P O, B O T, तो इस प्रकार के इसमें कोर्सेज हैं। पोस्ट बेसिक भी है नर्सिंग का। तो इसमें आप दिल्ली के किसी institute से ये कोर्स करना चाहते हैं तो इसका फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अभी इसका फॉर्म स्टार्ट नहीं हुआ है, जैसे ये स्टार्ट होगा हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। इसके बाद में हम बात करें आईसीआर का, तो आईसीआर का एग्ज़ाम भी स्टूडेंट जो मेडिकल स्टूडेंट हैं और इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं, दोनों तरह के स्टूडेंट आईसीआर का एग्ज़ाम देते हैं इसमें। तो आईसीआर का भी अभी Application form स्टार्ट नहीं हुआ है। ये एनटीए कंडक्ट करवाता है। एनटीए की तरफ से अभी इसके बारे में कोई किसी प्रकार की इंफॉर्मेशन नहीं आई है कि आईसीआर के फॉर्म कब स्टार्ट होंगे। तो जैसे ही इसके बारे में इंफॉर्मेशन मिलेगी मैं आपको सूचित कर दूंगा। इसमें मैं इसका सेपरेट वीडियो बना चुका हूं, कौन-कौन से कोर्सेज में कैसे कैसे एडमिशन लिया जाता है, मैथ और बायो के कौन-कौन से ग्रुप में आप एडमिशन ले सकते हैं, इसका सेपरेट वीडियो बना चुका हूं, आप चैनल सर्च करके देख सकते हैं।
इसके बाद में हम बात करें सेंट्रल यूनिवर्सिटी में, तो सेंट्रल यूनिवर्सिटी में जो कोर्सेज होते हैं वो बीएससी कोर्सेज होते हैं, बीए भी होता है, इसमें बीकॉम भी होता है। इसके साथ साथ इसमें इंटीग्रेटेड कोर्स भी हैं। जैसे बीएससी के साथ आप बीएड भी करना चाहते हैं तो इसमें एडमिशन ले सकते हैं। अगर आप थोड़ा सा मेडिकल लाइन से हट के इसमें बीएससी करना चाहते हैं तो ये एग्ज़ाम आपके लिए बेटर रहेगा। Cucet के एग्ज़ाम में ये जितने भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी हैं उनका एग्ज़ाम होना है। अब की बार 54 यूनिवर्सिटी का इसमें एग्ज़ाम होने की संभावना है। अभी ये क्लियर नहीं हुआ है कि कौन-कौन सी यूनिवर्सिटी इसमें ऐड होंगी। इसमें बीएचयू भी शामिल हो सकता है। तो अगर आप बीएससी करना चाहते हैं उसके साथ साथ आप बीएड भी करना चाहते हैं तो इसके इंटीग्रेटेड कोर्स में एडमिशन लेने के लिए आप इसका एंट्रेंस एग्ज़ाम दे सकते हैं। इसके अलावा इसमें पीजी भी करवाया जाता है, तो आप पीजी में भी इंटीग्रेटेड प्रोग्राम में आप एडमिशन ले सकते हैं, एमएससी, एमएड वगैरह इस प्रकार से, या फिर एमएससी बीएड वगैरह। तो इस प्रकार के इंटीग्रेटेड कोर्स में भी आप इन में एडमिशन ले सकते हैं। सेंट्रल यूनिवर्सिटी में इसका अलग से एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है जिसे Cucet कहा जाता है। तो अभी इसकी भी डेट आई नहीं है, तो जैसे ही इसका डेट अनाउंस होगा या इसके बारे में कोई अपडेट मिलेगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। अब हम बात करें रीजनल institute ऑफ Education, तो इसमें भी आप इसका भी एंट्रेंस एग्ज़ाम लगता है। ये एंट्रेंस एग्ज़ाम दे के आप इससे बीएड कर सकते हैं। ये बीएड के लिए institute है इसमें, तो इससे आप बीएड कर सकते हैं। इसकी डेट वैसे अनाउंस हो चुकी है, 11 जून इसकी एग्ज़ाम डेट है। एडमिट कार्ड डाउनलोड की 1 जून से 10 जून तक कर सकते हैं और 15 से 31 मई के बीच में इसमें ये फॉर्म डेट स्टार्ट होने की संभावना है। ये अभी स्टार्ट नहीं हुए हैं, तो जैसे ही इसके बारे में कोई अपडेट मिलेगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तो ये आप इनकी वेबसाइट पर भी सर्च करके देख सकते हैं। जो मैंने फॉर्म बताए हैं ये ऑल इंडिया बेस के फॉर्म बताए हैं, तो आप इसमें सर्च करके देख सकते हैं। और MBBS, BDS या NEET के अलावा जो आप फॉर्म भरना चाहते हैं तो आप भर सकते हैं इसमें। बाकी अपडेट जैसे ही इनके बारे में मिलेगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक मैं Harsahay Chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।